इंडिया के द्वारा यूक्रीन में परिवार की खबर चलाने के बाद सीएम गेहलोत ने उनसे फोन पर बात की और उनको मदद का भरोसा दिलाया खारखीव में जैपुर के किशोर गुर्नानी अपनी पत्नी और दोनों छोटे बच्चों की साथ फसे हैं हर्याणा के तीन दोस्त भी इनके साथ हैं आपको बता दे किशोर की पत्नी डाइबिटीस की मरीज हैं और इंसूलन लेती हैं लेकिन इंसूलन खत्म हो रही हैं और सभी लोग अपने दोस्त के आफिस में बने गोदाम में छिपे हैं गोदाम को बंकर की तरहां बनाया गया है उधर चारों तरफ लगातार बं धमाके हो रही हैं बच्चे बुरी तरहां से डरे हुए हैं और हमारे साथ यूक्रेन से किशोर गुर्णानी खुद जुड़ गए है किशोर जी आपकी CM गहलोच से बातचीत हुई क्या ये बातचीत हुई किशोर जी कितनी देर की आपकी ये बातचीत थी राजस्तान सरकार की तरफ से जो प्रयास किये जा रहे हैं राजस्तान फाउंदेशन की तरफ से उसको लेकर भी उन्होंने कुछ कहा कहां कि हमने सब तरफ दे रखा है आपका पूरी कोशिश की जा रही है सब तरफ से उसने कुछ रस्ता जिरू निकलेगा जी किशोर जी और हमारे साथ धीरच श्रिवास्तव राजस्थान फाउंडेशन आयुक्त जो लगातार जितने भी छात्र यहां पर पहुंच रहे हैं या जो भारतियों से या राजस्थानियों से कॉंटेक्ट बनाए हुए है उसकी जिम्यदारी लिए हुए है धीरच जी ब बात की जैपूर का ये परिवार जो कि खारखीव में फसा हुआ है क्या आपके आपको उस बारे में जानकारी लग पाई अभी तब अब जैसे आप लोगो ध्यान है और आप लोग सब देख रहे हैं कि ये वार जो है बजाए कम होने के और बढ़ने की तरफ अगे तरह है और कहीं से भी कोई मदद नहीं पहुंट रही तो तो पॉस्चिन इस नोट कि इतने बच्चे वहां से वापिस आ रहे हैं मोर इंपोर्टेंट पॉस्चिन इस दोस स्टूलें वार इरिया और अजो वार इस्टूलें के रोमानिया एंड पॉलाइन बॉर्डर क्योंकि मिनिस्टी की एद्वाइजर इशू हुई कि यह लोग अपने सादन से वहां पहुंच जाएं और उसके बाद इसको पैस्टी चेक करके बॉर्डर में इंटर करा दिया जाएगा उनके वीज़ा का इशू नहीं आएगा जो स्टूरेट्स थाउगर्स की स्थिया में वहां पहुंच गए अब माइनस पाइव डिग्री टेंपरेचर में बिना खाना खाए पिये और उनके मोगाइज दिश्चार्ज हो गए उनके पेरेंस उनकी बात नहीं हो पारी पेरेंस की आप मान से की समर सकते हैं कि बच्च से और सुखेंच से लगातार बात्चीत का तिल्क्रा शुरू किया है आप लोगों ने भी उसको अपने चैनल पे दिखाया है और हमारी में से और भारत सरकार से ये गुजारिश्ट है ये अपील है कि अपने सेफ पैसेज के लिए प्रेटेक्शन और टेक्योटिक कवर के स साथ में इन स्टूलेंट्स को अभी लंब वहां पे निकाला जाए क्योंकि अब कमें आ गया है एक डिसाइटिव स्टेप लेने का और ये जो मिनिस्टर्स का डिसिजन हुआ है जो मिनिस्टर्स जा रहे हैं उनसे भी हमारी यही रिंक्वेस्ट पे यही अपील है कि में के चाहें जो भी स्टेप्स ये जाएं लेकिन ये स्टूटेंट पर ऐसे आजाएं और वनरिबल हो जाएं और किसी भी हाद्टेका कहीं है शिकाद ना हो जाएं इस बात का हमें पूरा इंशोर करना पड़ेगा ये पूरे प्रोटेक्शन जिसाथ में वांपस आएं जी सर कल अब उस फ्लाइक में कितने राजस्थानी आयें कोई इस बारे में जानकारी है एक रोल प्लाइट आरहे हैं और ये प्लाइट में हमारे राजस्थान के कहीं बच्चे था याज कहीं बारा इस तरह कि की संख्या से स्टूड़ेंट आ रहे हैं बेट इस नॉट एश्य गर अपने मतल को वापित आगए और हम लोगों ने उनको एर्पोर्ट से लगा करके जैसे पुरे उनके निवाज तक उनके ग्रेज शिंट तक पुरा उनको अपने प्रटेक्शन में भेज रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है और तंसकम वो जो बच्चे घर पहुंच गए वो हम सब लोगों के लिए प्रेजिक दिलाता है लेकिन मेरी चिंटा जैसे मैंने कहा मैं दुबारा कह रहा हूं कि जो रोमानिया के और पोलैंट के बॉर्डर पर जिन बच्चों के उपर लाटी चार्ज हो गया उक्रेम के स्पैनिक प्रति होगे हैं ऐसे वातावरंड में हमारा जो पतम फर्द और कर्तब है भारत सरकार की तरफ से उन बच्चों के चिंटा और मिनिस्ट की जाने चाहिए जी सर ये आपने बहुत सही बात कही और क्योंकि जब ये युद शुरू हुआ था जो इस्तिती बन रही थी उससे पहले ही आप लोगों ने प्रयास शुरू कर दिये थे और एक दन जब हम बारी सुभा बात हुई थी तब आपने कहा था कि हम लगातार कॉंटेक्ट कर रह जात्र महा मौजूद है राजस्थान के लिए बिल्कुल डेटा है और हमारे पास में एक एक सुदेंट का जो बॉर्डर से लगा करके जो अपने बंकर्स में और हॉस्टर्स में हैं युनिवर्स्टी के थूप भी उनको बनाये गया हमने वाट्ट्टेप ग्रूप के थू सब्सक्राइब करें लिए और यह जगें जहां पर से शायद अभी कोई भी मूमेंट नहीं हो सकता क्या वहां जो भारती फसे हुए है क्योंकि जैपूर का ही एक परिवार से है जैसे देखो लेटर्स में आपको मेगा अपडेट कर देता हूं कि तल रात में एम्वेफी के ऑफिशल्स में कीव के छात्रों से उनके उस्टर्स में जाके बात करी है और उनको अब उनको मूम करेंगे और बहुत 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 शुक्रिया आपका हमसे जुणने के लिए और लगातार ये प्रियास राजस्थान पाउंडेशन की तरफ से मुख्यमंत्री गैलोत की समवेधन शीलता जो लगातार शात्रों से भी वह बात कर रहे हैं परिवार से वह बातचीत कर रही है क्योंकि इस्तिती बहुत चिंता जनक है